Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी कि मलाई में से desi ghee आप कैसे निकाल सकते हैं। उसके लिए आपको फुल क्रीम मिल्क चाहिए होता है, आप कोई सा भी ले सकते हैं जिसमें से अच्छी मलाई आती हो और आप उसको अच्छे से स्टोर करके रखिए। आपको जो मलाई है फ्रीज़र में स्टोर करके रखनी है ताकि वो जो है ख़राब ना हो। तो मैंने भी फ्रीज़र में स्टोर करके रखी थी, मेरे काफ़ी मलाई मैंने इकट्ठी कर ली थी। देखिए कितनी हार्ड है ये। अब मैंने इसको फाइव टू सिक्स आवर्स के लिए छोड़ दिया था ताकि ये मेल्ट हो जाए। तो ये अब मेल्ट हो गई है। इसमें मैं दही डालूँगी एक स्पून ताकि इसमें जो है ये फूल जाए थोड़ी सी। उसके बाद मैं इसमें से desi ghee निकालूँगी। तो इसको मैंने फाइव सिक्स आवर्स के लिए दही का एक स्पून डाल के छोड़ दिया था। उसके बाद ये थोड़ा सा इसमें फ्लफ़ीनेस आ जाती है, आपको पता चल जाएगा कि ये फ्लफ़ी हो गई है। उसके बाद आप इसमें से desi ghee निकाल सकते हैं। तो इसको मैंने सिक्स आवर्स के लिए छोड़ा था। सर्दियां हैं इसलिए मैंने सिक्स आवर्स के लिए छोड़ा था। गर्मियां हो तो आप फोर फाइव आवर्स के लिए भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद इसको मैंने मिक्सी में ट्रांसफ़र किया है। देखिए थोड़ा थोड़ा करके डालना है, नहीं तो मिक्सी जो है चलती नहीं है। तो मैंने यहाँ थोड़ी सी ये मलाई डाली है। उसके बाद मैंने इसमें पानी डाला था। पानी की हेल्प से ये अच्छे से चर्न हो जाती है। तो इसमें आप अपने हिसाब से थोड़ा सा पानी डाल लीजिए, एक गिलास के अराउंड मैंने डाला इसमें, ताकि जो ये मेरी मलाई है अच्छे से चर्न हो जाए मिक्सी में। अदरवाइज़ आपकी मिक्सी चलेगी नहीं। ये इस तरह से दिखने लगेगा चर्निंग करने के बाद। इसमें जो बटर है वो ऊपर आ गया है और जो पानी है वो नीचे चला गया है। तो इस तरह से आप बटर सेपरेट कीजिए पानी से, स्क्वीज़ कीजिए उसे अच्छे से, जो पानी को है निकाल दीजिए और एक बाउल में इसको ट्रांसफ़र कर दीजिए। ऐसे आप इसी प्रोसेस को फॉलो कीजिए जब तक आपकी मलाई जो है ख़त्म नहीं हो जाती। अब ये बटर जब सारा इकट्ठा हो जाएगा उसके बाद उसमें से आप, अ, desi ghee निकाल सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ये पूरा बाउल जो है भर लिया था बटर के साथ। अगर जिसको वाइट बटर खाना पसंद है वो वाइट बटर ये यूज़ कर सकता है, बहुत ही टेस्टी होता है। परांठे वगैरह के साथ आप ये खा सकते हैं। और जो ये मैंने पानी स्क्वीज़ किया है इससे आप कढ़ी भी बना सकते हैं। बस जस्ट आपको देखना होता है कि ये कड़वी तो नहीं है, टेस्ट करके देखिए। अगर कड़वी है तो यूज़ मत कीजिए, अगर कड़वी नहीं है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं कढ़ी बनाने के लिए। तो अब बस ये मैंने बहुत सारा जो बटर है इस तरह से इकट्ठा कर लिया था। देखिए इसका मैंने सारा पानी जो है फिर से निकाल दिया था। तो इस तरह से ये हो गया। इसको अब मैं कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर दूंगी जितना भी मैंने बटर बनाया है। उसके बाद उसमें से desi ghee निकालूंगी। बहुत ही इजी प्रोसेस है ये। तो अब ये मैंने जो है कढ़ाई में डाल दिया सारा बटर और इसको सिम पे मैंने छोड़ दिया ताकि ये नीचे ना लगे। बहुत ही जल्दी इसमें से घी आना स्टार्ट हो जाता है। ऐसे इसमें बॉयल आता रहेगा। ध्यान रखिए ये बाहर ना निकले। बड़ा बर्तन यूज़ कीजिए और थोड़ा मोटा बर्तन यूज़ कीजिए जिससे कि मलाई है नीचे नहीं लगती है। तो इस तरह से इसमें धीरे धीरे से जा-, झाग आना स्टार्ट हो जाएगा। जब इस तरह से ये झाग आ जाए ऊपर और घी सेपरेट होता आपको दिखे तो आप इसका फ्लेम जो है ऑफ कर दीजिए गैस का। अब आप घी को मलाई से अलग कर सकते हैं।
कड़छी की हेल्प से आप इस तरह से इसको छान लीजिए और इसे सारा घी जो है इकट्ठा कर लीजिए। जो इसमें खोआ ही उसको कहते हैं हम, खोआ अलग हो जाएगा और ये घी अलग हो जाएगा। उस खोए को भी आप यूज़ कर सकते हैं अगर वो कड़वा नहीं है, उसका आप चीनी डाल के खाइए और उसकी आप मिठाई भी बना सकते हैं। देखिए इस तरह से आप ये desi ghee निकाल सकते हैं। कितना क्लियर घी निकला है। मैंने अराउंड एक किलो के अराउंड मैंने घी निकाला था, जितनी मैंने मलाई इकट्ठी की थी। आप भी ये ट्राई कीजिए, घर का desi ghee निकालिए।